काफ़ी टाइम से हम Xiaomi के 11 Lite NE 5G के लिए custom recovery का सपोर्ट फाइंड कर रहे थे, कब देखने को मिलेगा। और फाइनली एक OrangeFox का अपडेट आ चुका है जो कि सपोर्ट करता है एंड्रॉयड 12 और MIUI 13 को, जिसका वीडियो मैंने दे दिया था। और उस सपोर्ट के आने के साथ ही साथ हमारा जो EU का वीकली अपडेट आता है ना, वो डायरेक्ट फास्ट बूट से रिकवरी पे स्विच कर चुका है। और आज मैं इस वीडियो में आपको वही इंस्टॉल करके दिखाऊंगा कि कैसे इंस्टॉल करना है। मैंने रोम को ऑलरेडी DOWNLOAD करके यहाँ पे रख रखा है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। और अभी फिलहाल जो मैं रोम यूज कर रहा हूँ ना, ये एक स्पेशल एडिशन है जो कि पाप 54 की तरफ से आता है, जिसका रिव्यू मैंने अपने सेकेंड channel पर प्रोवाइड कर रखा है। आपने नहीं चेक किया तो चेक कर लेना। लेकिन आज मैं यहाँ पे बात करने वाला हूँ इंस्टॉलेशन गाइड का, वो भी OrangeFox यूज करते हुए यू रोम को फ्लैश करना या फिर बाकी अदर कस्टमर को कैसे फ्लैश कर सकते हो। अभी फिलहाल मेरे फ़ोन के अंदर रिकवरी इंस्टॉल्ड नहीं है, तो मैं पहले इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ। और इंस्टॉलेशन गाइड का वीडियो तो मैंने दे रखा है, आपको आई बटन या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेक कर लेना और इंस्टॉल कर लेना। तो डायरेक्ट स्विच करते हैं यहाँ पे OrangeFox के ऊपर। तो यहाँ पे OrangeFox मैंने इंस्टॉल कर लिया है। ओके, अब क्या करना है, सबसे पहला स्टेप होता है वाइप करने का। आप चाहो तो इस स्टेप को इग्नोर भी कर सकते हो, अदरवाइज आप सिलेक्ट कर लो यहाँ पे डेटा वगैरह। बस इंटरनल स्टोरेज को सिलेक्ट मत करना, क्योंकि मे बी आपका इंटरनल स्टोरेज में फाइल होगा, या फिर आप चाहो तो OTG भी यूज कर सकते हो। अब सबसे पहले वाइप कर देंगे, होम पे आएंगे, फाइल पे जाएंगे। अब आपका जो भी रोम है, चाहे वो AOSP का हो या फिर कोई आपका EU का या MIUI का मोडेड रोम हो जो रिकवरी में अवेलेबल है और जो फ्लैशेबल हो, उसे आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे EU को सिलेक्ट कर लिया, जो कि हमारा लेटेस्ट वीकली अपडेट है 22.8.10। उसके बाद क्या करना है, स्वाइप कर देना है। अब यहाँ पे फ्लैश होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, डिपेंड करेगा रोम के ऊपर, तो थोड़ा सा आपको वेट करना है। यहाँ पे कंप्लीट फ्लैश हो चुका है, ठीक है। कंप्लीट फ्लैश हो जाने के बाद अगर आप चाहते हो कि आपका जो भी OrangeFox recovery या जो यूज कर रहे हो वो परमानेंट रहे, तो एक बार बैक होके आप वो सेम रिकवरी को दोबारा रीफ्लैश कर लेना, ताकि आपका रिकवरी रिप्लेस ना हो किसी अदर रिकवरी के साथ, अगर आप चाहते हो तो, ठीक है। फ्लैश हो जाने के बाद आप होम पे आओ, वाइप पे जाओ, फॉर्मेट पे जाओ और यहाँ पे यस टाइप करो और उसके बाद फॉर्मेट। लेकिन हाँ, फॉर्मेट करने से पहले अपना डेटा बैकअप कर लेना, क्योंकि सबको डिलीट हो जाएगा। और मैं भी फॉर्मेट के टाइम पे इस तरीके से आपको एरर भी मिल सकता है। तो अगर एरर आता है तो आप यहाँ पे सिंपली है जो एक बार रिबूट कर लो अपने फ़ोन को, आपका नया OS बूट कर जाएगा। अगर नहीं बूट करता तो दोबारा रिबूट टू रिकवरी आप ओपन स्विच करो और फिर फॉर्मेट करके रिबूट कर लो, आपका OS बूट कर जाएगा। मैं यहाँ पे आपको बूट लोगो दिखा देता हूँ कि होता है या फिर नहीं होता। तो यहाँ पे वापस से हमारा जो रिकवरी ओपन हो चुका है, तो बूट नहीं हुआ। मैं अब यहाँ पे दोबारा फॉर्मेट करूँगा, तो यहाँ पे फॉर्मेट हो चुका है, नीचे कोई एरर नहीं आया। अब यहाँ पे रिबूट करते हैं, अब यहाँ पे आप देख सकते हो भाई बूट होना शुरू हो चुका है, यहाँ पे ट्रिपल डॉट आ चुका है, कुछ ही देर में ये ऑन हो जाएगा। इसलिए मैंने कहा कि अगर फॉर्मेट में एरर आता है तो रिबूट रिकवरी करके आप फॉर्मेट कर लेना, बट यहाँ पे इसने ऑटो रिबूट रिकवरी कर दिया और मैंने बस फॉर्मेट किया है और अब यहाँ पे बूटिंग प्रोसेस चालू हो चुका है। तो इस तरीके से आप कोई भी फ्लैशेबल रोम अपने OrangeFox या इन फ्यूचर कोई भी custom recovery आता है उससे फ्लैश कर पाओगे। तो मिलते हैं इस वीडियो में, कोई भी डाउट हो तो कमेंट कर लेना, और क्विक रिप्लाई चाहिए तो मेरे telegram ग्रुप में आप ज्वाइन हो जाना, वहाँ पे बहुत सारे एडमिन और नॉलेजेबल पर्सन है जो कि आपकी हेल्प कर देंगे, और चाहो तो Twitter वगैरह पे भी फॉलो कर सकते हो। So thanks for watching, bye bye.